Hello dear students, good morning all of you, हमारा topic चल रहा है tense, और tense में हम आज पढ़ेंगे part 11 था, था tense का ग्यारवा भाग, ठीक है, और जैसा कि previous class में हमने पढ़ा था past indefinite tense के बारे में, और वहाँ हमने translation के बारे में पढ़ा था, आज हम इसकी correct form के बारे में पढ़ेंगे, जिससे आपके exam में question पुछ जाते हैं, तो देखिए, आज का हमारा tense है, past indefinite tense, ठीक है, और आज का tense सुरू करने से पहले हम पिछली कक्षा में जो आपको sentence दिये गए थे, उनको solve करेंगे, hw of last class की पिछली कक्षा में जो आपको hw दिया गया था, उसको बड़े धान से हम पढ़ेंगे यहाँ पे, बहुत ही अच्छे sentence दिये गए हैं, तो देखिए, पहला sentence हमारे पास है, गत वरस हमने दीवाली बड़ी धूम धाम से मनाई, तो आपको कहीं confused होने क्या हो सकता नहीं है, अब यहाँ हमारे पास दो adverbs दे रखी हैं, एक तो दे रखी हैं धूम धाम से, और एक दे रखी हैं गत वरस, ठीक है ना, तो अब यहाँ सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए हमारे पास गत वरस दे रखा है, टाइम को दरसाने वाली adverb है, तो पहले इसको translate करेंगे, गत या पिछला के लिए हम यूज करते हैं, last वरस के लिए year, तो last year, अब हमारे पास subject कोन है, हमने, हमने बोले तो हम, बोले तो we, ठीक है, और मनाना को बोलते हैं celebrate, और य उसके आ, जाता है, तो last year, we celebrated, हमने मनाई, क्या मनाई, दीवाली, तो फिर object आ गया, दीवाली, और कैसे मनाई, बड़ी धूम धाम से, तो देखिए, with, बड़ी के लिए great, और धूम धाम से, पॉम पेंड, सो, last year, we celebrated, दीवाली, with great, पॉम पेंड, सो, कि पिछले वरस हमने दीवाली बड़े धूम धाम से मनाई, ओके, next sentence हमारे पास है, मोहित ने मुझे पिछले सब्ता आमंत्रित नहीं किया, अब sentence में नहीं आ रहा है, it means sentence negative है, और past indefinite tense के negative sentence बनाते समय, did not classwork की first form का use किया जाता है, तो सबसे पहले हमारे पास subject दिया हुआ है, मोहित और यहाँ sentence negative है, तो did not invite और मुझे के लिए me, और पिछले सब्ता के लिए last week, ठीक है, next और last sentence है, आज का हमारा, क्या सोनू ने एक पत्र प्रेशित किया, क्या, इसका मतलब हमारा sentence interrogative है, question mark भी दिया हुआ है, और कौन सा interrogative है, HV type interrogative, और HV type interrogative sentence में, sentence की सुरुवात HV से करते हैं, तो did सोनू deliver a letter, did, सोनू प्रेशित करना को बलते हैं, deliver, और भेजना को बलते हैं, send, ठीक है, तो इस तरह से हमारे तीन sentences, जो आपको HV में दिये थो, उनको हमने solve किया, कहीं अच्छे से study करेंगे, आप बड़े धान से इसको देखेंगे, इसके बाद, अगला जो point हमारा शुरू करते हैं, वो है correct form of the verb, अर्थात past indefinite tense में correct form भरते हैं, आपको कौन सी adverb देखनी हैं, तो साप साप लिखा हुआ है adverbs, अब मैं एक एक adverb को underline कर रहा हूँ, बड़े धान से देखेंगे, यदी sentence में yesterday, क्या हो, yesterday, आपको धान रखना है, जो ऐसी adverb जो बीते हुए समय को दरसाती हो, वो past indefinite tense में आती हैं, तो अब देखें यदी sentence में क्या आता हो, yesterday, yesterday बोलो तो बीता हुआ कल, ago, पहले, day, back, क्या है, day, back, childhood, चाइल्ड हुड, बच्पन है, innocent time, प्राचीन काल में, olden days, पुराने दिनों में, youth, last या previous, last या previous, उसके बाद चाए day आए, चाए week आए, चाए मन्त आए, चा है, holy, whatever, जो भी कुछ भी हो, ठीक है, last या previous लखे कुछ भी आता हो, कोई भी time आता हो, तो वहाँ कोई सा tense होता है, past indefinite tense, इसके अलावा, यदी sentence में once आता हो, क्या आता हो, once, जैसे आपन पढ़ते हैं, once there was, तो वहाँ पर वाज आ गए न, once क्या according, once आता हो, या फिर 2018, ज 2010 है, आदी adverbs आएं तो, correct form भरते समय, affirmative sentence, कौनसे sentence, affirmative sentence में, verb की second form का यूज करना है, कौनसी form का, verb की second form का, और sentence negative और interrogative हो, कैसा, और negative और interrogative sentence में, did plus verb की first form का यूज किया जाता है, अर्था ता, formative sentence आएगा, तब तो, verb की कौनसे form आएगी, second, और यदि sentence आपका, negative या interrogative होगा, तो, did plus verb की first form का, यूज किया जाएगा, example के मध्यम से हम इस concept को clear करेंगे, जैसे आपको देख़े, example में देखिया आप, we, to meet my friend last night, तो, अब हमारे पास, यहाँ, adverb में क्या दिया हुआ है, last night, तो, last lucky time को, दिया हुआ है, it means, हमारे इस sentence में, कौन sentence है, past, indefinite tense, sentence हमारा कैसा है, यह, जैसा आपको पता है, sentence हमारा है, सरी, affirmative, क्योंगे, ना कहीं note है, ना कहीं question मार के, इसका अफर्मेटिव sentence है, और affirmative sentence में, work की second form का use किया जाता है, तो, हमारे पास दिरखा है, go, और go की second form होगी, went, क्या होगी, went, तो, यहाँ, हमने पहले sentence में भर दिया, go की second form को, went को, अगला sentence हमारे पास दिया है, he, blank not, blank me, on his last birthday, अब यहाँ भी क्या दिरखा हमारे पास, last plus occasion, ठीक है, तो, यहाँ भी past indefinite tense है, sentence में क्या दिया हुआ है, note, it means, हमारा जो sentence है, वो negative है, कैसा है, negative, और negative sentence में, did plus verb की first form का use किया जाता है, तो, अब यहाँ हमारे पास आएगा, पहले blank में, actually, बोले तो, did, दूसरे blank में, main verb, बोले तो, invite, did not invite, ठीक है, next और last sentence, बहुत ही अच्छा, important sentence है, अक्षर exam में कई बार पुछा भी गया, star लगा दिया है मैंने इस sentence को, ठीक है, इसके दो प्रकार के sentence है, जो मैं एक आपको HW में दूँगा, एक आपको यहाँ solve करवा रहा हूँ, तो, देगे, इंडिया, bracket में दे रखा है, get freedom in 1947, कि भारत ने 1947 में आ जा दी प्राप्त की, तो 1947, 1947 बीतेवी time को दर्शा रहा है, ठीक है, तो, इंडिया got freedom in 1947, ठीक है, इसके बाद next point के मध्यम से आपको दूसरा concept समझाया जा रहा है, यह तो हमारी adverb के आधार पे था, ठीक है, अच्छा हो तो adverb का screen shot ले सकते हैं, वीडियो को pause करके, जितनी भी adverb दिर्खे मैंने सब को underline कर रखा है, देखिए, इसके बाद अगला जो note है, बहुत ह अकसर exam में हर बार question पूछा जाता है, यदी sentence के एक clause में, clause बहुत है, यदी sentence के एक clause में वहन दिया हुआ हो, और वहन वाले clause में वाज या वर, अब वाज या वर के बाद चाहे noun हो, चाहे कोई adjective हो, चाहे verb की first form plus ing हो, और लिक दे रखा है, यह तो noun मिलेगा, यह फिर adjective मिले ing मिलेगी, किस के साथ, वाज या, वर के साथ, इसको बड़े ध्यान से समझेंगे आप, ठीक है, तो दूसरे clause में, तो अगर यह condition आपके पहले clause में दे रखे है, आप दूसरे clause में यह condition दे रखे है, तो पहले वाला clause इसके according आएगा, तो दूसरे clause में, वर्प की second form का यू के बाद आपके पास कोई भी वाज सुरी, वाज या, वर, वाज या, वर्प प्लास कोई noun हो, या फिर कोई adjective हो, या फिर वर्प की first form प्लास इंज हो, तो दूसरे वाले clause में, वर्प की कौन सी form यूज करनी है, second form, इस pattern को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, यह condition हो सकता यह pattern बाद में आजाए, यह पहले वाली condition, इसके according आएगी, ठीक है, तो अब देखिए, example भी दे रखा है हमारे पास, when रवी वाज यंग, तो he, अब यहाँ देखा प्ले, तो प्ले की second form हो जाएगी, played, next, when he was a student, अब यहाँ adjective दे रखा था, यहाँ noun दे रखा है, तो यहा when I was watching TV, अब यहाँ when के बाद वाज दे रखा है न, वर्प की first form plus ing है, तो my father call, call की second form हो जाएगी, called, अर्थाथ मैंने तीनों conditions के example आपको समझा दिये हैं, यह आपको HW में दे जा रहे है, पहला sentence है, इंडिया become free in 1947, ठीक है, postman the door when I was listening music, अब यहाँ when वाला close मैंने बाद मे दिया है, when his father was a teacher, he English, ठीक है, तो तीनों sentence आपको HW में करने हैं, ओके, बाई